हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे MDS Course के बारे में बात करने वाला हूं। अगर दोस्तों आपने BDS का कोर्स पास कर लिया है और उसके बाद अगर आप MDS का कोर्स करना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको इस कोर्स के बारे में बताने वाला हूं। और अगर आपको ये जानना है कि प्लस टू के बाद और कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको MDS Course की फुल फॉर्म बताने वाला हूं। MDS Course की फुल फॉर्म है मास्टर इन डेंटल सर्जरी। तो जैसा कि आपने BDS का कोर्स किया होगा, जिसे हम बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी या तो बैचलर इन डेंटल सर्जरी कहते हैं, इस कोर्स को करने के बाद आप MDS Course कर सकते हो। तो अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि what is MDS Course, यानी MDS Course क्या होता है। अब जैसे कि आप MDS की फुल फॉर्म जान चुके होंगे, MDS Course dental course से संबंधित है। जो ग्रेजुएट स्टूडेंट होते हैं वह मास्टर लेवल की डिग्री प्राप्त करने के लिए MDS Course करते हैं। इस कोर्स में आपको डेंटल साइंस से जुड़ी बातों के बारे में बताया जाता है। दोस्तों, अगर मैं इंडिया की बात करूं तो अगर इंडिया में कोई दांत का डॉक्टर बनना चाहता है तो उसके लिए काफ़ी बड़ी बात होती है, क्योंकि जो दांत का डॉक्टर होता है उसका काफ़ी ज़्यादा सम्मान और आदर किया जाता है। तो अगर आप मास्टर लेवल की डिग्री प्राप्त कर लेते हो तब आपके सामने काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ खुल जाती हैं दांत का डॉक्टर बनने के लिए। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा, जो एमबीबीएस की डिग्री होती है वो मेडिकल के क्षेत्र में कितनी बड़ी डिग्री मानी जाती है। उसी प्रकार से जो MDS की डिग्री है वह एमबीबीएस डिग्री के बाद मेडिकल के क्षेत्र में बड़ी डिग्री मानी जाती है। अभी मैं आपको MDS Course duration के बारे में बताने वाला हूं, यानी जो MDS का कोर्स है वो कितने वर्ष का कोर्स होता है। आपको बता दें कि जो MDS का कोर्स होता है वह दो या तीन वर्ष का कोर्स हो सकता है। तो MDS की डिग्री में आपको मन लगाकर पढ़ना होगा और आपको इस कोर्स में अच्छे तरीके से रिसर्च करनी होगी। इसके लिए दोस्तों आप में एक एबिलिटी होनी चाहिए। अगर आपके सामने कोई क्रिटिकल कंडीशन आ जाती है तब आप उस क्रिटिकल कंडीशन को कैसे सॉल्व करोगे, तो आप में एक हाई थिंकिंग की एबिलिटी होनी चाहिए।
तो MDS Course करने के बाद आपके लिए कौन-कौन से करियर ऑप्शंस और Jobs आपको मिल सकती हैं, तो ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आपको कौन-कौन से सेक्टर्स में आपको जॉब मिल सकती है। आपको डेंटल क्लिनिक्स, प्राइवेट हॉस्पिटल और इसके साथ आपको रिसर्च लैब्स में भी आपको जॉब मिल सकती है। तो अभी मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि अगर आप इस कोर्स को कर लेते हो तब आप क्या बन सकते हो। आप इस कोर्स को करने के बाद डेंटल सर्जन, डेंटिस्ट और जहाँ तक अगर आपको कॉलेज में जाकर किसी को पढ़ाना हो तब आप प्रोफेसर या रिसर्चर बन सकते हो। अगर आप चाहो आप खुद का भी डेंटल हॉस्पिटल बना सकते हो जहां पर आप दांत का इलाज कर सकते हो। MDS Course करने के बाद आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर में कहीं भी आपको जॉब मिल सकती है। तो जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि अगर आपको टीचर बनना है, अगर आपको बच्चों को पढ़ाना पसंद है, तब आप MDS Course करने के बाद आप किसी कॉलेज में लग सकते हो और आप बच्चों को MDS के बारे में बता सकते हो। अगर नहीं तो आप किसी हॉस्पिटल या क्लिनिक में अपना डेंटल करियर स्टार्ट कर सकते हो। तो अभी मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आपको MDS Course में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स, सिलेबस और जहाँ तक आपको कौन-कौन सी स्पेशलाइजेशंस की ज़रूरत है वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपको MDS Course करना है तो उसके लिए आपको एक ब्रांच यानी स्पेशलाइजेशन की ज़रूरत होगी। इसका मतलब यह है कि आपको कौन सी स्पेशलाइजेशन पसंद है उसके आधार पर ही दोस्तों आपको सब्जेक्ट दिए जाएंगे। अब जैसे कि जो सबसे पहला है कि ओरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जरी, इस स्पेशलाइजेशन में भी आपको अलग-अलग प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल जाएंगे। ठीक उसी प्रकार से ऑर्थोडोंटिक्स, पेरियोडोंटिक्स और जहाँ तक कंजर्वेटिव डेंटिस्ट्री स्पेशलाइजेशन में आपको अलग-अलग प्रकार के सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने के लिए मिल जाएंगे। तो दोस्तों अभी मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताने वाला हूं कि अगर आपका मन है कि आप MDS Course को करना चाहते हो तो आखिर आपको इसके लिए क्या करना होगा। इसके लिए सबसे पहली एलिजिबिलिटी यह है कि आपको BDS का कोर्स कम से कम 50% नंबरों के साथ पास करना होगा। जो BDS का कोर्स होता है उसे बैचलर इन डेंटल सर्जरी और जहाँ तो बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी कहते हैं। आपको इस कोर्स को पास करना होगा। अगर आपको BDS Course नहीं पता कि यह क्या होता है, मैंने पहले ही एक वीडियो BDS Course के ऊपर बनाई है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में BDS Course की वीडियो भी चेक कर सकते हो। और अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई डाउट रहती है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा।
अभी मैं आपको दूसरी एलिजिबिलिटी आपको बताने वाला हूँ। दूसरी एलिजिबिलिटी दोस्तों यह है कि अगर आपको MDS का कोर्स करना है तो आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा। अगर आपको किसी बेस्ट यूनिवर्सिटी या कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है तो इसके लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम काफ़ी ज़्यादा कंपलसरी है। लेकिन कई प्राइवेट कॉलेजेस ऐसे होते हैं कि जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के बगैर ही आपको डायरेक्ट एडमिशन दे देते हैं। तो यह सब सिर्फ आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो अंत में दोस्तों मैं आपको एक बात ज़रूर बताना चाहता हूँ, अगर आपको MDS में एडमिशन मिलता है तब आपको पूरी लगन और ध्यान से पढ़ाई करनी है। अगर आप मन लगाकर पढ़ाई करते हो तब आप एक अच्छी सैलरी भी MDS Course करने के बाद पा सकते हो और साथ ही आप एक अच्छे डॉक्टर बन जाओगे। तो दोस्तों मैंने अभी आपको इस वीडियो में MDS Course के बारे में बताया है। मुझे लगता है कि आप MDS Course के बारे में काफ़ी ज़्यादा कुछ जान चुके होंगे। लेकिन अगर आपको अभी भी कुछ डाउट है और अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तब आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कीजिए। अगर आपने ट्वेल्थ क्लास पास की है और आप ये जानना चाहते हो कि ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद आपको कौन-कौन से कोर्स करने चाहिए, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।